आज का हम लोग का पहला प्रश्न है, तीन विषयों में एक छात्र द्वारा प्राप्त अंकों का अनुपात एक दो तीन के अनुपात में है। स्कूल ने प्रत्येक विषय के लिए पाँच परसेंट ग्रेस अंक देने का फैसला किया, तो छात्र के नए अनुपात का पता लगाना है, यानी छात्र को जो नया अंक मिला उसका अनुपात क्या होगा। इस प्रकार के प्रश्न में जब सभी में समान परसेंट बढ़ाया जाता है तो हम लोग का आंसर पहले वाला अनुपात ही होता है। जैसे हम लोग का पहले अनुपात कितना था, एक दो तीन के अनुपात में, तो हम लोग का बाद में भी अनुपात एक दो तीन के अनुपात में भी होगा। क्यों? क्योंकि सभी में पाँच परसेंट बढ़ाया जा रहा है। अगर सभी में दस परसेंट ही बढ़ाया जाता, सभी में पंद्रह परसेंट ही बढ़ाया जाता, तो हम लोग का आंसर यही होता है। यानी सभी में अगर समान परसेंट बढ़ाया जा रहा है तो आंसर में कोई बदलाव नहीं होता है। यहाँ हम लोग का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन का अनुपात। हम लोग का अगला प्रश्न है, एक पार्टी में सतहत्तर लोग उपस्थित हैं, पुरुष और महिलाओं का अनुपात चार सात है, पार्टी में कुल कितनी महिलाएं शामिल हैं? बोल रहा है चार सात, कौन? पुरुष महिला, मैन वोमेन, चार और सात का अनुपात में है। यहाँ टोटल अनुपात जोड़ते हैं हम लोग का इलेवन आता है, लेकिन बोल रहा है टोटल सेवेंटी सेवन लोग हैं, यानी ग्यारह का मान सतहत्तर, तो एक का मान ग्यारह से सात बार में काट देंगे, एक का मान हो गया सात। पूछ रहा है कितनी महिलाएं हैं, तो महिलाओं का संख्या अनुपात में सात, एक का मान सात, तो सात का मान कितना, सात से गुना कर देंगे हम लोग फोर्टी नाइन, यानी पार्टी में टोटल महिलाओं की संख्या कितनी है, ऑप्शन नंबर डी फोर्टी नाइन।